कंचन और सलोनी बहुत अच्छी सहेलियाँ थीं। बचपन से एक साथ ही बड़ी हुई थी। दोनों के परिवार में भी बहुत मेल जोल था। एक महीना पहले ही कंचन की शादी हुई थी। सलोनी, बैठो ना, मुझे तुम्हारे साथ ढेर सारी बातें करनी है। पहले तू बता, तू शादी के बाद राजेश के साथ खुश है ना? अरे यार, लव मैरिज का यही तो फ़ायदा है। पति चंगुल में हो तो फिर किसी बात का कोई डर ही नहीं। मेरे आगे पीछे घूमते हैं राजेश, बस ऐश है मेरी। अच्छा और घर में सबका स्वभाव कैसा है? हाँ बस मेरी सास थोड़ी तेज है। टोका टाकी का तो तुझे पता ही है, हर सास की आदत होती है। और सासें कभी अच्छी हो ही नहीं सकती, ये तो हकीकत है। सलोनी कंचन की बातें सुनकर सोच में पड़ जाती है। तभी कंचन उससे पूछती है, अरे मैडम, कहाँ खो गई? सास मेरी एटम बॉम्ब है, जो सिर्फ़ मेरे सामने ही फटता है। तू क्यों घबरा गई? <laughs> कुछ नहीं। अच्छा ये सब छोड़। तो मुझे ये बता, वो लड़के वाले तुझे देखने के लिए आ रहे थे, उसका क्या हुआ? हाँ वो पापा बता रहे थे कि अगले संडे उनके आने का प्लान बन रहा है। सारम जी को संडे को छुट्टी होती है ना? क्या बात है, सारम जी, अभी से कंचन, ऐसी कोई बात नहीं है। अभी तो पापा जी की उनसे फ़ोन पर ही बात हुई है। मैं तो शनिवार को ही घर वापस जा रही हूँ। मेरी सास ने एक पूजा रखी है, जिसमें मेरा शामिल होना बहुत ज़रूरी है। कल से दस फ़ोन घुमा चुकी हैं। बहू, टाइम पर आ जाना। सभी रिश्तेदार आ रहे हैं तो तुम्हारा घर में मौजूद होना ज़रूरी है। पता नहीं इन सासों को बहू को तंग किए बिना नींद ही नहीं आती। कंचन अपने ससुराल वापस चली जाती है। रविवार को लड़के वाले सलोनी को देखने के लिए आते हैं।
अरे रजनी, सलोनी को तैयार होने में अभी कितनी देर है? वो लोग आ गए हैं। दर्पण उन्हें बस भीतर ला ही रहा है।
जी, बस हो गई है। मैंने चाय चढ़ा दी है, नाश्ता भी प्लेटों में लगा दिया है। आप चिंता मत करो, मैं सलोनी को ला रही हूँ। लड़के वाले सलोनी को देखते ही पसंद कर लेते हैं और दोनों तरफ़ से रिश्ते की हाँ हो जाती है। सलोनी को जैसे ही पता चलता है कि उसकी सास सौतेली है, इस वजह से वो कुछ घबरा जाती है। तभी कंचन का फ़ोन आ जाता है। और बता कैसा लगा लड़का? और तेरी होने वाली सास तुझे कैसी लगी? ज़्यादा सवाल तो नहीं कर रही थी। कंचन, मुझे तुझे कुछ बताना है। हाँ बोल, क्या बात है? कंचन, मेरे होने वाली सास सौतेली है। सारम जी के पिताजी ने उनकी मम्मी की डेथ के बाद ही उनसे शादी की थी। तब सारिम और उनकी बहन राधा छोटे ही थे। ये बात उन्होंने कल ही हमें बता दी थी। हमने रिश्ते के लिए हाँ कह दिया है। अगले महीने ही शादी का मुहूर्त निकला है। सौतेली सास मतलब सारम की सौतेली माँ। अरे सलोनी, मैं तो कहती हूँ रहने दे इस रिश्ते को। माना कर दे, जीना मुश्किल हो जाएगा ससुराल में। सारिम की सौतेली माँ पूरा घर कब्जे में लेके बैठी होगी। ये बात मैं तुझे लिख कर दे सकती हूँ। तूने देख तो लिया ही होगा जब वो कल आई थी। नहीं कंचन, वो कल नहीं आई थी। सिर्फ़ सारिम, उनकी बहन और उनके जीजू और पिताजी ही आए थे।
ये सब बातें सुनकर कंचन हैरान हो जाती है। सलोनी के माइंड में भी सास की एक अलग ही छवि बन चुकी थी। एक महीने बाद ही सलोनी की शादी हो जाती है और वो अपने ससुराल पहुँचती है। सलोनी भाभी, आप मुँह दिखाई में इनके हाथ से कुछ न लेना। मैं और सारिम भाई भी इनसे कम ही ताल्लुक रखते हैं।
राधा बिल्कुल ठीक कह रही है सलोनी, वो हमारे पिता की दूसरी बीवी हैं, इससे ज़्यादा वो हमारे लिए कुछ भी नहीं है।
सलोनी चुपचाप राधा और सारिम की बातें सुनती रहती है। एक दिन सलोनी अपने कमरे में अकेली होती है। सलोनी बहू, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? जी जी माँ जी, आपको अंदर आने के लिए इजाज़त की क्या ज़रूरत है? आइए आइए ना। सलोनी बेटा, मैं तुम्हें शादी के बाद कुछ भी नहीं दे पाई, इसलिए मेरी तरफ़ से ये एक मुँह दिखाई का छोटा सा तोहफा रख लो। अरे माँ जी, ये हार तो बहुत ही खूबसूरत है। बस मुझे आशीर्वाद दीजिए कि मैं अच्छी बहू होने की सारी जिम्मेदारियाँ निभा सकूँ। सिलोनी, घर में किसी भी चीज़ की तकलीफ़ हो तो मुझसे कहने में बिल्कुल मत हिचकिचाना। शकुंतला का निर्मल व्यवहार देखकर सिलोनी सोच में पड़ गई कि वो तो बहुत अच्छे स्वभाव की है। पता नहीं सारिम और राधा शकुंतला को पसंद क्यों नहीं करते। वो इस बारे में अपने ससुर जी से बात करती है।
सलोनी बहू, सारम जब छह साल का था तो राधा तीन बरस की थी। तभी उनकी माँ का बीमारी के चलते देहांत हो गया। मजबूरी में मुझे शकुंतला से दूसरा विवाह करना पड़ा और शकुंतला ने भी अपनी औलाद न करने का फैसला लिया ताकि वो इन दोनों बच्चों को पूरा प्यार दे सके और सारम और राधा के लिए माँ के प्यार में कोई कमी ना आ सके। लेकिन इन दोनों के मन में हमेशा से ये बात रही है कि शकुंतला इनकी सौतेली माँ है।
पिताजी, आप चिंता मत कीजिए। मैं माँ और बच्चों के दरमियान आपस की दूरियाँ मिटाने में कामयाब हो जाऊँ, बस मुझे ये आशीर्वाद दीजिए।
जीती रहो बहू, सदा खुश रहो।
सिलोनी ने दिल में ये फैसला कर लिया था कि वो शकुंतला के प्रति शक और शुबात को सारम और राधा के दिलों से मिटा सके। बाबा, इसी हफ़्ते गोद भराई की रस्म है और मेरी सास ने कहा है कि हीरे के दो सेट गोद भराई में चढ़ाने लाजमी हैं। बाकी सबके कपड़े, फल, मिठाई और अलग अलग लिफाफे। आप सारिम भैया से बात कर लो, फिर कैसे करना है ये सब? ससुर जी सारिम से बात करते हैं। सारिम क्योंकि नौकरी पेशा था तो इतना सब कुछ सैलरी से मैनेज करना बहुत मुश्किल था। सिलोनी अपने ससुर जी से कहती है, पापा जी, मैं आपकी कुछ मदद कर सकती हूँ? मेरे ये कुछ गहने हैं, शायद इनसे आपको थोड़ी बहुत मदद मिल जाए। सिलोनी बहू, तुम अभी नई नई इस घर में आई हो और नई बहू अपने गहने दे, ये मुझसे सहन नहीं हो सकता और मेरे होते हुए तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखो मेरे गहने, मेरी तो अब उम्र हो गई, मैं तो ये गहने पहनती नहीं। आप ये गहने बेचकर राधा बिटिया के लिए नए सेट बनवा लो। आप आज ही सुनार की दुकान पे चले जाओ, वो इसके बदले नए गहने दे देगा।
शकुंतला, काश सारम और राधा भी तुम्हारी इस माँ के प्यार को समझ पाते।
पिताजी, वक्त आने दीजिए, वो दोनों भी माँ के प्यार को समझ जाएँगे। और माँ जी, चलिए आज आप और मैं बाज़ार जाकर राधा दीदी की गोद भराई का सारा सामान ले आते हैं। शाम को सारम घर आता है तो अपने पिताजी से कहता है,
पिताजी, मैंने बहुत कोशिश की, शायद कहीं से कोई इंतज़ाम हो जाए, पर नहीं हो पा रहा। अरे पापा, ये सब कपड़े गहने, ये कौन लाया? बस बेटा, भगवान के आशीर्वाद से ये सारे इंतज़ाम हो गए हैं। बस अब राधा बिटिया की गोद भराई की किसी तरह की कोई चिंता नहीं रही।
सारम कमरे में आता है तो सलोनी उसे बताती है, ये सारे इंतज़ाम जो आप देख रहे हैं ना, ये सब माँ जी की वजह से संभव हुआ है। आज राधा दीदी की गोद भराई की रस्म की तैयारियाँ सब माँ जी ने ही की हैं। सलोनी सारम को सारी बात बताती है कि शकुंतला ने अपने सारे गहने बेच दिए हैं ताकि राधा की गोद भराई की रस्म में किसी तरह की कोई कमी ना आए। ये सब सुनकर सारम सोच में पड़ जाता है। वो फ़ोन करके राधा को भी सारी बात बताता है, जिसे सुनकर राधा भी सोच में पड़ जाती है। शाम को वो सब राधा के घर में गोद भराई की रस्म के लिए पहुँचते हैं।
लड़की के मायके के लोग भी गोद भराई की रस्म के लिए आइए।
पंडित जी, मैं सबसे पहले अपने होने वाले बच्चे को उसकी नानी माँ का आशीर्वाद दिलवाना चाहती हूँ। सारम भैया, माँ जी को लेकर मेरे पास आइए।
माँ, चलो आपकी बेटी आपको बुला रही है।
बच्चों के मुँह से माँ का लफ्ज सुनकर शकुंतला के आँखों से खुशी के आँसू फूट पड़ते हैं।
शकुंतला, जाओ, अपनी नानी माँ होने का फ़र्ज़ निभाओ, अपनी बेटी को आशीर्वाद दो।
चलिए माँ जी, इस दिन के इंतज़ार में आपको बरसों लग गए। आज वो दिन आ ही गया। शकुंतला राधा के पास जाती है और उसे खूब प्यार और दुलार करती है। माँ, मेरी प्यारी माँ, मैंने आपको समझने में बहुत देर कर दी।
माँ, मुझे भी तो गले से लगाओगी ना।
मेरे बच्चे, राधा के ससुराल वाले भी ये अनोखा प्यार देखकर बहुत खुश होते हैं। राधा की गोद भराई की रस्म होती है। सारम और राधा का व्यवहार भी अपनी माँ के लिए बहुत अच्छा हो गया था। एक दिन, अरे भाई सलोनी, शादी के बाद तो मुझे बिल्कुल ही भूल गई। और वो तेरी सौतेली सास कहती है, लगता है कुछ ज़्यादा ही तंग करने वाली सास है तेरी, तभी तो वो तुझे फ़ोन नहीं करने देती। कंचन, मेरी सास जैसे लोग दुनिया में कम ही लोगों को मिलते हैं। लगता है मैंने पिछले जन्म में कोई अच्छे कर्म किए थे, तभी तो मुझे माँ जैसी सास मिली है। वो तो एक देवी है, मेरी सास सबसे खास है। सलोनी का इतना कहना था कि कंचन इससे आगे कुछ भी न कह सकी और उसने फ़ोन रख दिया। जैसे ही सलोनी फ़ोन रखकर पीछे मुड़ी, शकुंतला उसके पीछे ही खड़ी थी। शकुंतला ने सलोनी को गले से लगा लिया। सलोनी ये साबित कर दिया था कि इंसान की पहचान बिना परखे कभी नहीं होती।